om shanti. आज हम समझते हैं कि आत्मा इस शरीर में किस स्थान पर बैठकर पूरे शरीर को कंट्रोल करती है। जैसे कि कोई एक ड्राइवर पूरी गाड़ी को ड्राइविंग सीट पे बैठ के कंट्रोल करता है। उसकी सीट को हम ड्राइविंग सीट क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसकी सीट के पास पूरी गाड़ी को कंट्रोल करने के लिए सारी कंट्रोलिंग यूनिट लगी होती है, चाहे वो ब्रेक हो, क्लच हो, हॉर्न हो, स्टीयरिंग हो, कुछ भी हो। वो एक ही सीट पे बैठ के पूरी गाड़ी को जैसे चाहे वैसे चला सकता है, मोड़ सकता है, जब चाहे रोक सकता है। ऐसे ही पूरे शरीर को अगर एक गाड़ी से कंपेयर किया जाए तो अगर उसकी ड्राइविंग सीट को निकाला जाए तो क्या निकल के आएगा? पूरे शरीर को कंट्रोल करने वाली जो कंट्रोलिंग यूनिट है वो कहाँ पे है? तो हम मोटे तौर पे क्या बोलेंगे? ब्रेन। पर ब्रेन के अंदर भी कोई एक पर्टिकुलर जगह है जहाँ पे आत्मा बैठ के पूरे शरीर को कंट्रोल करती है। अब वो जगह कौन सी है? तो आध्यात्मिक भाषा में हम उसको भ्रिकुटी सिंहासन, अकाल तख्त, भ्रिकुटी की कुटिया आदि नामों से पुकारते हैं। ज्ञान के टर्म्स में वो जगह कहाँ पे निकल के आती है? तो अगर हम दोनों आईब्रो के बीच में एक कोई हॉरिजॉन्टल लाइन खींचे और ऊपर टॉप ऑफ the head से एक वर्टिकल लाइन खींचे जहाँ पे दोनों का क्रॉस सेक्शन होगा, वहाँ पे एक पॉइंट निकल के आता है, वो एक ब्लैंक स्पेस है। और उसी ब्लैंक स्पेस के आसपास तीन ग्लैंड हैं, एक है हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी और पीनियल, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। वहीं पे एक ब्लैंक जगह है। तो विज्ञान के रिसर्च क्या बताते हैं कि जो ब्लैंक स्पेस है वहीं पे थॉट का जनरेशन पॉइंट है, जो हमारे विचार पैदा होते हैं वो उसी स्थान पे पैदा होते हैं। और वहीं पे मास्टर ग्लैंड भी है जिसको हम पिट्यूटरी ग्लैंड बोलते हैं। पूरी बॉडी को इमोशनली कंट्रोल करने वाली जो ग्लैंड्स हैं, मेन ग्लैंड्स हैं, ये तीनों ग्लैंड्स जो हम पिट्यूटरी, पिनियल और हाइपोथैलेमस की बात कर रहे हैं, ये तीनों ग्लैंड ऐसी हैं जो पूरी बॉडी को इमोशनली कंट्रोल करती हैं, जिसमें सबसे ज्यादा बड़ा रोल पिट्यूटरी ग्लैंड का है, क्योंकि ये मास्टर ग्लैंड है। इसके आधार पर ही सारी और बॉडी की जितनी भी अन्य ग्रंथियाँ हैं, जो जितनी भी अन्य ग्लैंड्स हैं, वो सारी की सारी इसी के द्वारा कंट्रोल होती हैं। तो यहीं पे बैठ के आत्मा पूरे शरीर को कंट्रोल करती है। अब कंट्रोल कैसे करती है? संकल्पों के द्वारा। तो आत्मा जो भी संकल्प क्रिएट करती है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल और केमिकल सिग्नल के द्वारा पूरी बॉडी में प्रवाहित होती हैं। आपके सामने एक नर्व सिस्टम का डायग्राम है और कैसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल के रूप में संकल्प प्रवाहित होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, वो भी आपके सामने देखो आपके चित्र में है, है ना। जब हम कोई संकल्प क्रिएट करते हैं तो संकल्प दो तरीके से प्रवाहित होते हैं, दो तरीके से सिग्नल क्रिएट होते हैं, एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल और एक केमिकल सिग्नल, है ना। आपको लिखा हुआ सामने कि कैसे मस्तिष्क के अंदर न्यूरॉन्स के द्वारा सिग्नल पास हो रहे हैं। न्यूरॉन्स किसको बोलते हैं? जो ब्रेन सेल्स होते हैं उनको न्यूरॉन्स बोलते हैं। तो आत्मा जैसे भी संकल्प क्रिएट करती है, उन संकल्पों का प्रवाह पूरी बॉडी में फैलता है, चाहे वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल के द्वारा हो, चाहे वो केमिकल सिग्नल के द्वारा हो।
तो आत्मा की जो, आत्मा के जो संकल्प हैं, वो संकल्प पूरी बॉडी पे इफ़ेक्ट कैसे डालेंगे? वो केमिकल सिग्नल के द्वारा, क्योंकि जो भी हम इमोशंस क्रिएट करते हैं, जो फीलिंग, जो थॉट क्रिएट करते हैं, उस थॉट के आधार पे पिट्यूटरी ग्लैंड जो मास्टर ग्लैंड है वो रिएक्ट करती है, और मास्टर ग्लैंड के रिएक्शन के आधार पे अन्य ग्लैंड रिएक्ट करती हैं और उसी आधार पे वो हार्मोन्स रिलीज करती हैं। तो ये रिलीज होने वाले हार्मोन्स को विज्ञान ने दो कैटेगरी में बांट दिया है। एक को बोलते हैं हैप्पी हार्मोन्स या फील गुड हार्मोन्स, दूसरे को बोलते हैं फील बैड हार्मोन्स। अब ये फील गुड हार्मोन्स और फील बैड हार्मोन्स क्या है, ये किस आधार पर डिसाइड होता है? हमारा मन बहुत कोई सुखद संकल्प क्रिएट करता है, कोई उमंग उत्साह वाले संकल्प क्रिएट करता है, तो हमारी बॉडी के अंदर कुछ केमिकल रिलीज होते हैं इन ग्लैंड्स के द्वारा। तो जब वो केमिकल बॉडी के अंदर रिलीज होते हैं तो जो केमिकल रिएक्शन बॉडी के अंदर हो रहा होता है उससे हमें सुखद अनुभूति होती है, इसलिए हम उसको बोलते हैं फील गुड हार्मोन्स। और जब हम नेगेटिव सोचते हैं, दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, चिंता में होते हैं, तो हमारी बॉडी के अंदर जो केमिकल रिलीज होते हैं उनको हम बोलते हैं फील बैड हार्मोन्स, क्योंकि उनके रिलीज होने के बाद हमारी बॉडी में जो चेंजेज आते हैं वो हमें अच्छा फील नहीं कराते हैं। तो हमारी बॉडी के अंदर हमेशा ही अच्छे हार्मोन्स ही पैदा होते रहें, फील गुड हार्मोन्स ही पैदा होते रहें, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उसके लिए हमेशा हमें अच्छा सोचना पड़ेगा, क्योंकि हमारी सोच से ही ये ग्लैंड एक्टिवेट होती हैं और ये ग्लैंड जैसे जैसे केमिकल रिलीज करती हैं वैसे वैसे हमें अनुभूति कराती हैं ये अपने रिएक्शन के द्वारा। तो हमेशा हमें क्या करना है, हमें अपनी सोच पे बहुत अटेंशन रखना है कि हमारी सोच हमेशा कैसी हो, सकारात्मक हो। ये जो चार फील गुड हार्मोन्स हैं, डोपामाइन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन और एंडोर्फिन, इनको समझते हैं ये कब रिलीज होते हैं हमारी बॉडी के अंदर। जो डोपामाइन है, डोपामाइन कब क्रिएट होता है हमारी बॉडी के अंदर? जब हम कोई भी काम को करते हैं, कोई हमने सोचा, कोई काम सोचा, कोई हमने टारगेट डिसाइड किया, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, अपने मन में हमने कुछ सोचा और हमने वो अचीव कर लिया, अब काम पूरा कर लिया। तो जब काम पूरा होने के बाद जो हमें खुशी मिलती है, जो हमारा थॉट क्रिएट होता है कि मैंने ये काम पूरा कर लिया, उसी समय हमारी बॉडी के अंदर एक केमिकल रिलीज होता है जो हमें अच्छी अनुभूति कराता है, हमें अच्छा अच्छा सा लगता है। वो अच्छा अच्छा क्यों लगता है? क्योंकि बॉडी के अंदर डोपामाइन रिलीज हुआ है और ये डोपामाइन ही हमें वो सुखद अनुभूति कराता है, इसलिए इसको हम रिवार्ड केमिकल भी बोलते हैं। और दूसरा है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन कब क्रिएट होता है? जब कोई हमें बहुत प्यार करता है, हमारे सिर पे कोई हाथ फेरता है, जैसे माँ एक बच्चे को प्यार करती है तो बच्चे के अंदर कौन सा केमिकल उस समय रिलीज होता है? ऑक्सीटोसिन। और उसी समय माँ के अंदर भी ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है, क्योंकि माँ को भी अपने बच्चे को गोदी में लेके बहुत सुखद अनुभूति होती है।
आज के टाइम में सामने वाले से हम प्यार की उम्मीद कर नहीं सकते। विदेशों में तो इंसानों से कोई उम्मीद बची नहीं है, तो लोग क्या करते हैं, कुत्ता पाल के काम चलाते हैं। कुत्ते और मालिक के बीच में एक बॉन्डिंग होती है, है ना। मालिक कुत्ते को देख के खुश होता है क्योंकि कुत्ता रिएक्ट करता है, उसके प्यार का रिटर्न देता है उसको, तो मालिक को खुशी मिलती है। तो उस समय उसके अंदर भी लव हार्मोन्स जनरेट होता है अपने अपने कुत्ते को देखकर। तीसरा है सेराटोनिन। तो सेराटोनिन को बोलते हैं मूड स्टेबलाइजर, है ना। तो जिसका मूड बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट करता है तो डॉक्टर लोग क्या करते हैं, सेराटोनिन का इंजेक्शन दे देते हैं, है ना। तो उसके लिए क्या-क्या कर सकते हैं, मेडिटेशन लिखा हुआ है, मेडिटेशन कर सकते हैं, फिजिकल एक्सरसाइज कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, इनसे भी सेराटोनिन क्रिएट होता है। लेकिन जो मेन है उसमें कौन है, मेडिटेशन, क्योंकि जितना मन शांत होगा उतना हमारे अंदर सेराटोनिन क्रिएट होगा, ये मन की स्टेबिलिटी होगी उतनी ज़्यादा। चौथा हार्मोन्स है इंडोर्फिन। इंडोर्फिन को बोला जाता है पेन किलर, क्योंकि ये रिलीज तब होता है जब हम बहुत खुश होते हैं, जब बहुत हंसते हैं। जब तो लोग क्या, आप दुनिया में लोगों के पास खुशी नहीं है तो वो कोई मूवी देख के हंसती है, तो कोई कैसे हंसने की कोशिश करता है, पर जब भी हम हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, दिल में बहुत खुशी की फीलिंग आती है, तो उस समय हमारे अंदर एक केमिकल रिलीज होता है जिसको हम बोलते हैं एंडोर्फिन। और वो एंडोर्फिन हमारे दर्द को कम करने में, चाहे वो फिजिकल पेन हो चाहे वो मेंटल पेन है, उसको मिटाने का काम करता है ये एंडोर्फिन हार्मोन्स। तो ये जो चारों हार्मोन्स कब क्रिएट हो रहे हैं, जब हम कुछ पॉजिटिव कर रहे हैं, जब कुछ हमसे काम अच्छा हो रहा है, है, या हम किसी को बहुत प्यार कर रहे हैं, या कोई मुझे प्यार कर रहा है, या जब हम मेडिटेशन कर रहे हैं, या जब हम बहुत अंदर से खुश हैं, मुस्कुरा रहे हैं, तो ये चारों हार्मोन्स जनरेट करने के लिए दुनिया वालों को अलग-अलग तरह से मेहनत करनी पड़ती है। फिर भी ये चारों हार्मोन्स जनरेट होंगे कि नहीं होंगे, है ना, कोई श्योरिटी नहीं है, क्योंकि हमने कोई टारगेट बनाया, नहीं मिल पाया, नहीं अचीव हो पाया, तो हमारे अंदर वो रिवार्ड और रिवार्ड केमिकल रिलीज नहीं होगा, है ना। कोई हमें प्यार नहीं करता है, हमारे घर में परिवार में कोई ऐसा नहीं है जो हमें हमेशा प्यार करता रहे, तो हमारे अंदर ऑक्सीटोसिन क्रिएट नहीं होगा, है ना। अगर हम मेडिटेटर नहीं है तो हमारे अंदर सेराटोनिन क्रिएट होना बहुत मुश्किल का काम है। अगर हमारे जीवन में मुस्कुराहट नहीं है, खुशी नहीं है, तो एंडोर्फिन नहीं क्रिएट हो सकता। तो ये चारों फील गुड हार्मोन्स ही पैदा नहीं हो रहे हैं लोगों के शरीर के अंदर, तो जो बॉडी है वो दिन पे दिन बीमारी की तरफ बढ़ती चली जा रही है। और हम बाबा के बच्चों के लिए चारों केमिकल, है ना, हमारे रूटीन में पैदा होने वाली चीजें हैं। क्यों पैदा होने वाली चीजें हैं? क्योंकि हम कुछ ना कुछ डेली, आप, आप सोचो, आप एक एक हार्मोन्स को देखो और आप अपने डेली रूटीन को चेक करो कि जब हम रोज कुछ ना कुछ ईश्वरीय सेवाएं करते हैं, कुछ ना कुछ हम पुरुषार्थ को लेकर एक टारगेट बनाते हैं, छोटे-छोटे टारगेट बनाते हैं, हमें आज ये सेवा करनी है। जब हम वो सेवा कर लेते हैं, हम बाबा के सामने जाके बताते हैं, बाबा मैंने ये सेवा की। या अंदर जब भी हम कोई सेवा करते हैं, कोई एक छोटा सा भी टारगेट पूरा करते हैं, तो हमारे अंदर डोपामाइन क्रिएट होता है जो हमें खुशी देता है और जो हमें ईश्वरीय सेवाओं की तरफ प्रेरित करता है।
दूसरा है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन क्या लव हार्मोन्स। अब दुनिया वालों से तो उम्मीद है नहीं, लौकिक संबंधों से भी उम्मीद नहीं है, पर एक बाबा जो हमारा सर्व संबंधी है, जो प्यार का सागर है, तो प्यार के सागर से जब हमारा कनेक्शन होता है तो हमारे अंदर प्यार की वो भावनाएं उमड़ती हैं जो दुनिया में किसी के अंदर नहीं उमड़ सकती हैं। तो ये समझ लो कि सबसे ज्यादा अगर ऑक्सीटोसिन इस दुनिया में किसी के अंदर पैदा हो रहा होगा तो वो होंगे बाबा के बच्चे, क्योंकि बाबा के बच्चे बेहद में सभी को प्यार करने वाले हैं। एक तो भगवान से प्यार लेने वाले हैं, प्यार के सागर के सानिध्य का अनुभव करने वाले हैं, उनके प्यार को फील करने वाले हैं और पूरी दुनिया पे प्यार लुटाने वाले हैं। तो इसलिए हमारे जीवन में ऑक्सीटोसिन की भी कमी नहीं है। तीसरा है सेरोटोनिन। ऑलरेडी हम मेडिटेटर हैं, संकल्पों पे हमारा ध्यान है, हमारे मन में स्थिरता है, तो सेरोटोनिन क्रिएट होता है। हमें मूड स्टेबलाइज करने के लिए अलग से कोई केमिकल लेने की जरूरत नहीं है। हम ऑलरेडी मेडिटेटर हैं, तो जब भी हम बाबा को याद करते हैं, आत्मिक स्मृति में होते हैं, तो ऑटोमेटिक सेरोटोनिन हमारे अंदर क्रिएट होता है। चौथा है इंडोर्फिन। इंडोर्फिन के लिए क्या चाहिए? मन की खुशी चाहिए। अब मन की खुशी बाबा के बच्चों से ज्यादा किसके अंदर हो सकती है? क्योंकि स्वयं भगवान जिनको खुश करने के लिए इस दुनिया में उतर चुका हो, जिनको पालना दे रहा हो, जिनको मीठे बच्चे कह रहा हो, जिनको रोज रोज नए नए टाइटल दे के, जिनकी झोली स्वयं भगवान खुशियों से भर रहा हो, सोचो तो उनके अंदर खुशी की कमी कहाँ से हो सकती है। तो हमारे जीवन में इंडोर्फिन भी बेभाव है। तो ये समझ लो कि ये जो चारों फील गुड हार्मोन्स हैं, बाबा ने हमें पालना देके हमारी झोली इन चारों, है ना, गुड हार्मोन से तो ऐसी भरी हुई है कि हमें इनको पैदा करने की कोई अलग से मेहनत करने की जरूरत नहीं है। और दुनिया वाले इन केमिकल्स के लिए तरस रहे हैं कि ये कब हमारे अंदर पैदा हो और हमें अच्छा फील कराएं, है ना। तो बाबा की पालना में कितना बल है ये हम समझ सकते हैं। विज्ञान भी अभी थोड़े समय बाद प्रूफ करेगी और बताएगी कि जितने ये चारों फील गुड हार्मोन्स ब्राह्मणों के अंदर हैं वो दुनिया में किसी के अंदर नहीं है। ये भी एक बहुत बड़ा बाबा की प्रत्यक्षता का सब्जेक्ट बनने वाला है आगे चल के। दूसरी तरफ feel bad hormones. Feel bad hormones पैदा कब होते हैं? जब हमारे अंदर कोई नेगेटिव फीलिंग जनरेट होती है, नेगेटिव संकल्प क्रिएट होते हैं। तो जब भी हम टेंशन में होते हैं, परेशानी में होते हैं, स्ट्रेस में होते हैं, तो हमारे अंदर दो मेन एड्रेनलिन और कॉर्टिसोल हार्मोन्स जनरेट होते हैं जो हमारी बॉडी पे नेगेटिव इंपैक्ट डालते हैं, जिसकी वजह से हमारा इम्यून सिस्टम डाउन होता है, जिसकी वजह से हमारा बीपी शूट करता है, जिसकी वजह से हार्ट की प्रॉब्लम क्रिएट होती है, है ना। तो हमें क्या करना है, हमें ये बहुत समझने वाली बात है कि हमेशा हमें खुश रहना है और बाबा भी यही चाहते हैं कि मेरे बच्चे हमेशा मुस्कुराते रहें, खुश रहें और अपने शरीर में फील गुड हार्मोन्स पैदा करके अपने शरीर को निरोगी बनाएं और बाबा को पूरी दुनिया के सामने प्रत्यक्ष करें कि भगवान कैसे हमें कलयुग के अंत में पालना दे के हमें इतना महान, इतना खुशियों से भरपूर बना रहे हैं। अच्छा, ओम शांति।